क्या आप जानते हो दोस्तों, Electric EEL एक ऐसी मछली होती है जो करंट मारती है और ये करंट इतना तेज होता है कि एक इंसान की जान तक ले सकता है। तो क्या ये मछली इतना करंट पैदा करती है जिससे घर के सारे अप्लायंसेस चला दे? नहीं, ऐसा नहीं होता। घरों में अप्लायंसेस को चलाने के लिए लगातार पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है, जबकि ये मछली जोरदार झटके से करंट मारती है, लगातार इलेक्ट्रिसिटी पैदा नहीं करती। तो ये करंट पैदा कैसे करती है? दोस्तों, ये ऐसा सिस्टम यूज़ करती है जिसे इलेक्ट्रिकल ऑर्गन डिस्चार्ज ईओडी बोलते हैं। इस Electric EEL के शरीर में इलेक्ट्रोसाइट्स नाम के स्पेशल सेल होते हैं, जो एक तरह से बैटरी की तरह काम करते हैं। ये सेल सीरीज़ में जुड़े होते हैं, जैसे बैटरी जुड़ी होती है। जब ये मछली किसी भी कंडीशन में घबराती है, परेशान होती है या खाना ढूंढती है तो ये अपने इलेक्ट्रिकल ऑर्गन डिस्चार्ज सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है। इलेक्ट्रोसाइट्स एक साथ अपने आयन को छोड़कर एक तेज करंट जनरेट करते हैं, जो पानी में फैल जाता है। इससे पानी में एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फ़ील्ड बन जाता है और जो भी कोई इस इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में जाता है, उसको झटका महसूस होता है, करंट लगता है। ये मछली इस इलेक्ट्रिक शॉक का खुद की रक्षा के लिए, खाना पकड़ने के लिए यूज़ करती है। हाँ, लेकिन इस मछली का इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का रेट सीमित होता है, कम होता है, जिसका मतलब ये है कि कंटिन्यूअस पावर सप्लाई नहीं दे सकती है।